नमस्कार। अन्तरराष्ट्रीय योग दिवस पर आधारित कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ मोहिता कोठियाल मनादुली। तो दर्शकों, जैसे कि आप जानते हैं कि योग अपने आप में ही एक संपूर्ण विज्ञान है। योग शरीर, मन, आत्मा और ब्रह्मांड को एकजुट करता है। तभी तो कहते हैं कि योग जिंदगी जीने की कला है। वैसे तो योग का इतिहास लगभग पाँच हजार साल पुराना है, लेकिन वर्तमान समय में योग को शारीरिक व्यायाम के तौर पर एक अलग पहचान मिली है। सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों तक अब योग के प्रति लोगों का रुझान बढ़ने लगा है। यही वजह है कि अब योग से सिर्फ बुजुर्ग ही नहीं बल्कि युवा भी जुड़ने लगे हैं। आज हमारे कार्यक्रम में एक ऐसे ही योग साधक मौजूद हैं जो बहुत छोटी उम्र के हैं और उन्होंने योग में बहुत बेहतर काम किया है। तो हमारे साथ दुर्गेश अमोली जी मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत आपका।
धन्यवाद मैम।
बहुत ही छोटी उम्र में इन्होंने कई प्रतियोगिताओं में स्थान प्राप्त किया है। तो चलिए इनसे बात करते हैं। दुर्गेश जी, बहुत छोटी सी उम्र है आपकी।
Yes ma'am.
इस उम्र में अक्सर लोग बहुत सपने देखते हैं कि हमें ये करना और आप कर चुके हैं।
Yes ma'am.
ऐसे में सबसे पहले हमारे दर्शक यही जानना चाहते हैं कि आप कहाँ से आते हैं, परिवार में कौन-कौन है?
मैं मैम पौड़ी गढ़वाल से हूँ, यमकेश्वर से।
जी।
मेरे गांव का नाम अमोला है और मेरे जो पिताजी हैं वो एक सामान्य किसान हैं और मेरी मम्मी और हम दो भाई हैं और चार बहनें हैं। और मैं तेरह साल की उम्र में मेरे पापा के ना कहने पर भी मैं गुरुकुल में पढ़ने गया। मेरे पापा ने कहा अभी तुम्हारी उम्र बहुत छोटी है तो तुम कहाँ जा रहे हो? तो मैंने कहा नहीं, मुझे जाना है।
दुर्गेश, यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगी। तेरह साल की उम्र बहुत छोटी होती है।
यस मैम।
उस वक्त आपने क्यों ऐसा सोचा कि आपको गुरुकुल में पढ़ने जाना है?
क्योंकि मेरा जो बड़ा भाई था वो भी ऋषिकेश में पढ़ता था, तो मुझे लगा कि मुझे भी बाहर निकलना चाहिए घर से। तो घर में, क्योंकि गांव में था मैं, गांव में मैं हर कंपटीशन में, हर प्रतियोगिता में आगे ही रहता था।
अच्छा।
तो मेरा शुरू से ही एक अलग से एक वो रहता था कि एक हर कुछ अलग करना है और आगे रहना है, चीज़ों को सीखना है।
कुछ अलग करना है, अलग करना है। जी।
तो जब <clears throat> जब मेरे पापा मुझे परमार्थ निकेतन ले गए तो मैंने देखा तो वहाँ पर बहुत सुंदर माहौल, बहुत ही प्यारा माहौल, गंगा जी का किनारा।
जी।
तो मैंने सोचा मुझे अब यहाँ आना चाहिए।
आप एक खुले माहौल से आते हैं और जब आप यहाँ आए हैं तो यहाँ पर एक बंधन था, एक डिसिप्लिन था।
एक डिसिप्लिन था, सुबह जल्दी उठना, प्रार्थना में जाना, योगा करना, हवन करना और आरती करना, तो बहुत सारे बंधन थे। लेकिन उन्हीं चीज़ों ने मुझे बनाया, क्योंकि डिसिप्लिन ही जीवन का आधार है। अगर अनुशासन जीवन में होगा तो हम बहुत आगे पहुँच सकते हैं।
यहाँ मैं दर्शकों से कहना चाहूँगी, एक छोटा सा बच्चा तेरह साल की उम्र में अपने गांव से निकलकर ऋषिकेश आता है, परमार्थ निकेतन में आते हैं और वहाँ से ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करते हैं और खुद ये कह रहे हैं कि अनुशासन ही ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो बहुत बड़े शब्द हैं ये दुर्गेश आपके लिए।
और मैम जो योग योग दर्शन का सबसे पहला सूत्र है, वो सूत्र यही है, अथ योगानुशासनम। अगर योग में आपको आगे बढ़ना है तो अनुशासन, आप किसी भी फील्ड में चली जाइए, चाहे योग के चले जाइए, चाहे बिजनेस के चले जाए, अनुशासन चाहिए, हर जगह अनुशासन।
अनुश बहुत ज़रूरी है आगे बढ़ने के लिए।
इसलिए महर्षि पतंजलि ने सबसे पहला सूत्र जो रचा, अथ योगानुशासनम। अथ का अर्थ होता है मंगलवाचक, और अथ मंगलवाचक के साथ आपको अनुशासन का पालन भी करना पड़ेगा।
तेरह साल के बच्चे के लिए कितना मुश्किल था अनुशासन का पालन करना, क्योंकि ये शब्द सुनने में, कहने में बहुत बेहतर लगते हैं, लेकिन जब आपको ज़िंदगी में उतारना होता है, ज़िंदगी इनके साथ जीनी होती है, तो बहुत मुश्किल हो जाता है।
यस मैम।
कितना मुश्किल उस वक्त था?
मुश्किल बहुत था मैम, स्टार्टिंग में, शुरुआत में बहुत मुश्किल था, लेकिन जैसे जैसे मैं धीरे धीरे चीज़ों को देखने लगा और जो हमारे गुरुजी वो भी साथ देने लगे कि कि ये सब जीवन के आयाम हैं, इनसे ही आदमी बढ़ता है आगे।
समझने लगा।
तो धीरे धीरे मैं जब वहाँ पर चीज़ों को सीखने लगा, अनुशासन का पालन करने लगा, तो मैं वहाँ पर गाता था हारमोनियम। फिर मैंने हारमोनियम सीखी, हारमोनियम में गाता था, मंत्र गाता था, और जो मैं आपको सुना भी सकता हूँ मंत्र। और वहाँ पर आरती।
तो चलिए वो मंत्र आप में जो आपने सीखा वहाँ पे एक मंत्र से शुरुआत कर लेते हैं।
ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, भद्रं पश्येमाक्षवीर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवागंसस्तनूभिः व्यशेम देवहितं यदायुः। ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
बहुत ही बढ़िया। देखिए दर्शकों, जब हम अपनी भाषा, अपनी संस्कृति अपने सामने इन युवाओं के माध्यम से देखते हैं तो और ज़्यादा गर्व महसूस होता है।
Yes ma'am.
बिल्कुल दुर्गेश, यहाँ से आपकी सफ़र की शुरुआत हुई, आप लगातार आगे बढ़ते रहे, किस तरह से?
Yes ma'am. Yes ma'am. मैम मैं चीज़ों को लेकर एक बहुत जिज्ञासा होती थी सीखने की, और सीखने तक ही नहीं, उसमें मतलब उसको दिखाने की, दर्शाने की, आगे रहने की।
आपको आगे रहना है, हाँ, दर्शाने की आपको आगे रहना है।
तो जब भी मैं मैं वैसे भी हाइट में छोटा था, तो जब मैं छोटा भी था तो लाइन में सबसे आगे रखते थे मुझे। तो हर जगह गया, आगे ही रहा लाइन में।
तो ये यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगी, मतलब आपकी जो कद है वो भी आपके आगे बढ़ने के लिए प्लस पॉइंट रहा।
यस मैम। यस। बहुत बहुत मेरी हाइट ने मेरा बहुत साथ दिया।
तो यहाँ पे दर्शकों एक बात समझनी होगी हमें कि अक्सर ये कहा जाता है कि आप हाइट में छोटे हैं तो आपको दिक्कतें होंगी आगे, लेकिन ये एक जीता जागता उदाहरण हमारे सामने है कि जिनकी इनको खुद लगता है, इनका कहना है कि इनकी हाइट थोड़ा कम है, उसके बावजूद इनको वो प्लस पॉइंट रहा कि ये और आगे बढ़े हैं।
इसको मैं मानता हूँ मैम कि हाइट ने मेरा बहुत साथ दिया।
साथ दिया।
क्योंकि मैं छोटा था तो छोटे से लोगों ने बहुत प्यार करा, बहुत प्यार करते थे, बहुत प्यारा सा लड़का है, बहुत छोटा सा है, और तो उससे प्यार किया।
हम्म।
फिर मेरे अंदर जो भी क्वालिटी थी उसको आगे लाने में भी उन्होंने एक अग्रणी भूमिका निभाई, मेरे को मतलब प्रोत्साहन किया, मुझे मोटिवेट किया।
हम्म।
तो जब मैं छोटा था तो एक छोटा एक अपना भाई की तरह और अपना बेटे की तरह तो मुझे एक मोटिवेट करते रहे, मुझे एक प्रेरणा देते रहे।
अपने बच्चे की तरह।
तो उसी ने शायद मुझे आज मेरे साथ इतने सारे लोग जुड़े हैं, इतने एक्सपीरियंस वाले, चाहे पूज्य स्वामी जी हों परमार्थ निकेतन से, और जिन्होंने मुझे बहुत जीवन के जो जीवन है, जीवन क्या है, जीवन जीने का की जो कला है, जीवन की जो सार्थकता है, वो पूज्य स्वामी जी ने बताई कि जो ये योग है, योग की जीवन की कला है। जो यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, ये अष्टांग योग है।
हम्म।
ये योग जीने की कला सिखाता है। यम में आता है अहिंसा सत्य अस्तेय ब्रह्मचर्य अपरिग्रह यमः। अहिंसा कहता है मन वचन वाणी से किसी को गलत ना बोलो, मनसा वाचा कर्मणा से किसी के लिए गलत ना सोचो, गलत ना बोलो, हमेशा सत्य बोलो, किसी की वस्तु बिना पूछे ना उठाओ, ज़्यादा संग्रहित ना करो, कुछ संग्रहित करो, क्योंकि आजकल लोगों के पास बहुत कुछ है, बहुत कुछ लोगों ने संग्रहित कर लिया और लेकिन शांति है ही नहीं कहीं।
जी।
तो शांति को पाने के लिए योग करना होगा, और योग केवल योग केवल और केवल योगासन नहीं है। आजकल जो योग को लोगों ने योगासन मान लिया है, योगासन एक शारीरिक बैंडिंग मान लिया है, फिजिकल एक्सरसाइज मान लिया है, लेकिन
हम्म, कि शरीर को आप किस तरह, हाँ, एक्सरसाइज मान लिया कि आप, आप शरीर को किस तरह तोड़ मोड़ सकते हैं, उसको लोग योग कहने लगे हैं।
हाँ, लेकिन वो योग नहीं है, वो योग का एक अंग है। ज-, योगा एक जीवन की कला है। योगा मैट के ऊपर करने की चीज़ नहीं है, योगा मैट से बाहर भी होता है। जब आप लोगों से उस तरह से इंटरेक्ट होते हैं।
जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा था, कहीं ना कहीं जो योग को अब प्रचारित किया जा रहा है वो शारीरिक व्यायाम के तौर पर किया जा रहा है।
यस मैम। हाँ।
यही एक वजह से आपने कहा कि योग मैट में नहीं, मैट से बाहर करने की जगह है, तो कहीं ना कहीं हम उसे व्यायाम के तौर पे देखने लगे हैं।
यस मैम। नहीं, बहुत लोग ऐसे होते हैं कि बहुत लोग ऐसे होते हैं कि लोग आसन को सोचते हैं कि मुझे एडवांस आसन करना है।
आप बिल्कुल सिंपल और सामान्य आसन से भी लाभ उठा सकते हैं, बिल्कुल सामान्य आसन से भी। लेकिन आजकल जो ट्रेंड चला है एडवांस आसन का, एडवांस आसन बहुत बढ़िया है बॉडी के लिए। आजकल लोग जिम जाते हैं, जिम क्या बॉडी को बिल्कुल स्टिफ कर देती है, लेकिन जो योगासन है वो बॉडी को फ्लेक्सिबल करता है, लचीला करता है। और जब आपका बॉडी लचीली हो जाती है तो रोग ज़्यादा होते नहीं आप में। लेकिन जब स्टीफ हो जाए जल्दी कमर दर्द, घुटने दर्द, बहुत सारी बीमारियां होने लगती है। फिर क्या होता है, <clears throat> योगा केवल
दुर्गेश, क्या आपको जिस तरह आप बात करें, क्या आपको लगता है जैसे आपने जिम की बात की है, जिम में जाके एक्सरसाइज करना शायद इतना मुश्किल नहीं होता, लेकिन क्या योग अभ्यास, योग की जो क्रियाएं हैं, मुद्राएं हैं, क्या वो सबके लिए करना?
योगा योगा जो आसन है, हठ योग, हठ योग का अर्थ होता है ज़बरदस्ती करना।
हाँ जी। जी।
तो ज़बरदस्ती करना, ज़बरदस्ती उस आसन को करना, अगर हो भी नहीं रहा है वो आसन फिर भी ज़बरदस्ती दर्द सहकर उस आसन को करना। वैसे तो कहा है स्थिरम सुखम आसनम, कि जिस आसन में आप स्थिरता से बैठे और स्थिर जिस आसन में आपको सुख की प्राप्ति हो वो आसन है।
जिसमें आपको सुख मिले,
लेकिन जो हठ योगा है वो कहता है कि तुम हठ से करो योग।
जी।
एक योग है और एक हठ योग है। हठ योग एक पार्ट है, हठ योग है, भक्ति योग है, राजयोग है, तो ये एक पार्ट है विभिन्न प्रकार के।
योग विभिन्न प्रकार के योग हैं।
लेकिन हठ योग के अंदर ही आसन आते हैं। तो आसन में एक अलग शक्ति है। अगर आप आसनों का अभ्यास निरंतरता से, नियमितता से और तन्मयता से करते हैं तो आपके चेहरे पे एक अलग ही रौनक, अलग ही चमक, अलग ही तेजस्विता, अलग ही प्रखरता आएगी। आपकी वाणी में अलग ही प्रखरता दिखेगी, उसके व्यक्तित्व में, उसके व्यवहार में, उसकी वाणी में एक अलग सा ही नूर दिखेगा, अलग सी प्रतिभा दिखेगी। तो योग करने वाले, योग करना बहुत ज़रूरी है। हम ये नहीं कह सकते कि आप योगासन नहीं करिए, योगासन बहुत ज़रूरी है, लेकिन केवल योगासन को ही योग मान लेना ये ये थोड़ा
योग की विधाओं को समझ पाना हर किसी के लिए इतना आसान नहीं है। आप एक क्या योग साधक हैं, आप विभिन्न योगासन करते हैं, इसलिए आप इन्हें समझ सकते हैं।
इसमें
हम कार्यक्रम यही कोशिश करेंगे कि हमारे दर्शक भी समझ पाए कि योग की क्रियाएं क्या-क्या हैं।
यस
दुर्गेश, पर यहाँ पर सबसे पहले हमारे दर्शक यही जानना चाहते हैं कि आप किस तरह के योग करते हैं, क्योंकि हम अभी उसका झलकियाँ भी कुछ देखना चाहेंगे आपके माध्यम से।
मैं यस मैम।
तो अभी हमने देखा कि किस तरह के आसन यहाँ पर दुर्गेश जी जो यहाँ पर मौजूद हमारे कार्यक्रम में, उन्होंने किस तरह के आसन यहाँ पे किए, तो इनसे बात करते हैं। दुर्गेश जी, अभी आपने जिस जिस तरह के आसन यहाँ करके दिखाए, दर्शकों को बताएं कि कौन-कौन से आसन आपने किए हैं।
देखिए मैम, जिस तरह से आज पूरे विश्व में योग फैल रहा है और उसमें योगासन, योगासन एक, एक प्रतियोगिता भी बन चुकी है जिससे
जी बिल्कुल दुर्गेश जी, अभी जो आसन आपने हमें करके यहाँ पर दिखाए हैं, दर्शक जानना चाहते हैं कौन-कौन से आसन थे वो?
इसमें आसन वृश्चिक आसन, हनुमान आसन, त्रिविक्रमा आसन और मत्स्येंद्र आसन और <clears throat> Nataraj आसन और क्या बोलते हैं मत्स्येंद्र आसन और बहुत बहुत सारे आसन हैं जो मैं एक ही सीरीज़ में, एक ही जो डेमोस्ट्रेशन होता है उसके अंदर करता हूँ मैं।
जी, तो अगर हम बात करें शुरुआत जो आपने आसन की करी है वृश्चिक आसन, किस तरह का आसन है ये और इससे क्या लाभ होता है?
इसमें वृश्चिक का अर्थ होता है मैम बिच्छू, जिसको बिच्छू कह सकते हैं। तो जब हम इस आसन को करते हैं तो हमारा जो बॉडी का पोस्चर होता है वो वृश्चिक की तरह हो जाता है, बिच्छू की तरह हो जाता है। तो बिच्छू की तरह कहते हैं कि <clears throat> जितने भी जानवर थे इस पृथ्वी पर, हमारे ऋषि मुनियों ने उनको देखकर आसनों का निर्माण किया।
अच्छा।
तो एक बिच्छू है, बिच्छू में जो भी जो क्वालिटी होती है वो हमारे अंदर आने लगती है उस आसन से, जो भी उसमें अच्छाई होती है। तो जब हम आसन करते हैं
दुर्गेश जी, यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगी हाँ कि हमें नहीं पता कि बिच्छू के अंदर भी कुछ अच्छाई हो सकती है, थोड़ा उसको डिस्क्राइब करें।
वृश्चिक, यस मैम। मैम बिच्छू के अंदर अच्छाई, देखो बुराई और अच्छाई सबके अंदर होती है, लेकिन हम उससे क्या अच्छाई ले सकते हैं वो तो हमारे अंदर है।
जी।
ये है मैम।
तो इस आसन के क्या लाभ हैं?
इस आसन के लाभ हैं। इस आसन में जो हमारे हाथ होते हैं उसमें ये इनमें स्ट्रेंथ आती है, बैक बेंडिंग हमारी जो पेन होती है वो ठीक होती है, हमारी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी आती है और हमारा मन एकाग्र होता है। हमारी बॉडी में जो भी जो अंदर टॉक्सिन रहते हैं वो बाहर निकलते हैं और एक <clears throat> एकाग्रता आती है कि एक न तस्य रोगो न जरा न मृत्युः प्राप्तस्य योगाग्निमयं शरीरम, कि जब हम योगासन का अभ्यास करते हैं तो ना हमें बुढ़ापा आता है, ना हमें कोई रोग सता सकते हैं और हम मतलब जवान रहते हैं हमेशा। हमारी जो दिखने की और एक बोलने की शैली होती है उसमें एक अलग सी प्रतिभा आने लगती है।
तो दर्शकों, अगर आप जवान रहना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप हमेशा सुंदर दिखे, आप जवान रहे और आपकी शैली की जैसे यहाँ पे दुर्गेश जी बात कर रहे हैं कि वो बहुत बेहतर रहे, तो आपको जो अभी दिखाया यहाँ पे वृश्चिक आसन, ये ज़रूर आपको एक बार करना चाहिए और अपनी ज़िंदगी में इसे उतारना भी चाहिए। यहाँ पे हमने इसके बाद कौन सा आसन किया है दुर्गेश जी?
मैम जो मैं आसन करता हूँ बहुत एडवांस आसन है। तो आसनों में वैसे बहुत सारे आसन हैं।
इसके बाद आपने नटराज आसन किया।
नटराज आसन, नटराज आसन का अर्थ हो जो भगवान शिव थे वो नटराज नटराज में डांस करते थे, तो इसलिए उनका नाम नटराज आसन पड़ गया।
जी जी।
<clears throat> तो नटराज आसन जो होता है वो सिंपल भी होता है और एडवांस भी होता है। तो जो लोग इस आसन का अभ्यास करना चाहते हैं वो सिंपल भी कर सकते हैं, सामान्य रूप से कर सकते हैं। <clears throat> तो जब वो इस आसन का अभ्यास करते हैं तो एक बॉडी में स्टेबिलिटी आती है, एकाग्रता आती है, स्थिरता आती है और एक जो कहते हैं कि समता आती है, बैलेंस आता है।
स्थिरता आती है।
ताकि आप एक पैर में खड़े होके हाँ।
हाँ, क्योंकि हम एक पैर पे, क्योंकि <clears throat> जब हम कुछ पढ़ते हैं तो हमारा जो <clears throat> दिमाग होता है वो इधर उधर <clears throat> भागता रहता है। तो इस तो जब हम आसन में रहते हैं तो हमारे एक जगह पर एकाग्रता, कॉन्सेंट्रेट रहते हैं हम एक जगह पर।
जी, स्थिर नहीं रहता।
तो जब हम निरंतरता से उसका अभ्यास करेंगे एक बिंदु पर, निरंतरता से, नियमितता से, तन्मयता से अगर एकाग्रता रखेंगे तो निश्चित रूप से हमारा जो मन होगा वो एकाग्र होगा। और जब मन एकाग्र होगा तो हम किसी भी कार्य को करने में, किसी भी कार्य को साधने में उसमें सफल होंगे।
बहुत बेहतर कार्य। तो नटराज आसन जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, आप किस एज ग्रुप के लोगों को प्रेफर करते हैं कि वो लोग इसे करें, ऐसा कुछ है?
नटराज आसन सभी कर सकते हैं, चाहे योगासन जो है वो छः साल से लेकर और वृद्ध जो भी ओल्ड लोग हैं वो लोग।
जैसे आप नटराज आसन की आपने बात की, स्थिरता आती है, तो जैसे जो बच्चे पढ़ाई करते हैं क्या उनको, उनके लिए बेहतर है ये?
यस मैम, यस मैम, उनके लिए तो एडवांस आसन बहुत ही बेनिफिशियल है, क्योंकि जब वो आसन करेंगे एक तो स्वस्थ रहेंगे, और स्वस्थ रहेंगे तो मन एकाग्र होगा, और स्वस्थ शरीर ही स्वस्थ <clears throat> समाज का निर्माण कर सकता है।
हम्म। मस्तिष्क।
क्योंकि अगर हम बच्चे ही अस्वस्थ होंगे तो देश का क्या होगा। हम ही लोग तो एक <clears throat> हम ही तो देश के भविष्य हैं।
सही बात है, हम ही तो भविष्य है देश का।
आने वाले समय में जो आने वाली नई पीढ़ी होगी उनको हमें ही देश के लिए तैयार करना है। देश क्या, देव की, देश की संस्कृति से अवगत कराना है, देश की परंपराओं से, देश की जो जड़ें हैं उनको सींचने का जो कार्य करेंगे उस स्वस्थ लोग ही करेंगे।
ये बिल्कुल, आपको देख के तो यही लग रहा है कि हमारा जो देश है बहुत सुरक्षित हाथों में है यहाँ पे, क्योंकि एक 19 साल के योग साधक हमारे साथ मौजूद है और इस तरह की यहाँ पर बातचीत चल रही है, तो हमारा देश तो लग ही रहा है सुरक्षित हाथों में है। एकाग्रता की हम यहाँ पे बात कर रहे थे, आपने हनुमान आसन भी हमको यहाँ पे करके दिखाया, इसके बारे में बताएं कुछ।
यस मैम, हनुमान आसन जो है मैम, वो हनुमान जी जो थे उस आसन को क्या करते थे।
जी।
हनुमान आसन में क्या होता है कि हम पूरा स्ट्रेट कर देते हैं पूरे लेग को, पूरे पीछे पीछे की लेग भी उसमें बैठ जाते हैं। तो हनुमान जी इस आसन में बैठा करते थे। तो जब इसकी जिस जब इसमें सिद्धि हमें आने लगती है <clears throat> तो हमारे जो <clears throat> चक्र हैं वो भी जागृत होते हैं, और जो भी हम <clears throat> अपने चाहते हैं वो कुछ होने लगता है, कुछ गढ़ने लगता है अपने लाइफ में।
जी।
<clears throat> और जो भी हमारी बॉडी में रोग आते हैं, डिजीज़ आती हैं, उनसे हम दूर रहते हैं। हनुमान की तरह हमारे बॉडी में तेजस्विता आती है, हनुमान जी की तरह हमारे बल आता है, बुद्धि आती है।
हम बलशाली
बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। जब हमारे सारे कलेश <clears throat> विघ्न सब दूर हो जाते हैं इस आसन को करके, हनुमान आसन को करके। इसलिए इस आसन को खासकर विद्यार्थी लोग, छात्र लोग, दोस्त लोग, सभी लोग कर सकते हैं इस आसन को। और आज तो सभी कर रहे हैं। आज तो योगासन की में आप केवल स्वस्थ ही नहीं, अपना भविष्य का निर्माण भी कर सकते हैं। योग को आप अपने जीवन का अंग बना सकते हैं और एक अपने जीवन को उन्नत कर सकते हैं और उन्नति कर सकते हैं।
बिल्कुल, तो योग है उन्नत जीवन के लिए बहुत आवश्यक अब हो गया है योग। और जिस तरह से बात की है यहाँ पे हनुमान आसन की, यहाँ पे जो विद्यार्थी वर्ग है उनको कहना चाहूँगी कि आप इस योग को करके जिस तरह ने बताया कि बल बुद्धि विद्या आपको यहाँ पर इससे प्राप्त हो सकती है, तो आप ज़रूर यहाँ पर हनुमान आसन करें जो हमारे योग साधक ने आपको अभी यहाँ पे करके भी दिखाया। दुर्गेश जी, और कौन सा योग आपने अभी हमें करके दिखाया यहाँ पे?
मैंने मैम देखो एक फॉरवर्ड के आसन होते हैं, एक बैक बैक बेंडिंग के आसन होते हैं, एक स्ट्रेचिंग के आसन होते हैं। स्ट्रेचिंग के आसन में जैसे हनुमान आसन हो गया और त्रिविक्रमा आसन हो गया और <clears throat> बहुत सारे स्ट्रेचिंग के आसन होते हैं। वैसे बैक बेंडिंग का हो गया, भुजंग आसन हो गया और राजकपोत आसन हो गया और
जी। मतलब वो कह सकते हैं बहुत सारे आसन हैं यहाँ पर जिसको हम कर सकते हैं और अपने मन जी।
यस मैम, अनेकों आसन हैं जिसमें से हम एक एडवांस आसनों की सीरीज आपको करके बताए कि योग एक्चुअल में योग से आप अपने बॉडी को कितना, आप अपनी बॉडी से कितना काम ले सकते हैं।
जी बिल्कुल, शरीर स्वस्थ होगा तो आप बहुत बेहतर कार्य यहाँ पे कर सकते हैं।
योग केवल एक
दुर्गेश जी, ये तो हमने बात की आसन, आपने हमें यहाँ पे दर्शकों को आसन करके भी दिखाया, यहाँ पे योग करके भी दिखाया है। योग के क्षेत्र में आपने इतना बेहतर कार्य किया है, निकट भविष्य में आप अपने आप को कहाँ देखते हैं?
यस। देखिए मैम, मैं अभी पतंजलि यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा हूँ और पतंजलि यूनिवर्सिटी से पहले मैं परमार्थ निकेतन, परमार्थ गुरुकुल में पढ़ा हूँ और वहाँ पर मैंने बहुत बड़े-बड़े मंचों में जाकर बड़े-बड़े राष्ट्रपति जो हैं, जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं और जितने भी अच्छे-अच्छे स्पीकर हैं उनको सुना है और उनसे मुझे एक प्रेरणा मिली है। तो उन जो मैंने सुना है, जो समझा है, जो अनुभव किया है, उसी के हिसाब से मैं अभी बोल पा रहा हूँ और मुझे लगता है कि वो ही मेरा अभी काम आ रहा है। मैंने स्टेट लेवल पर उत्तराखंड में दो गोल्ड मेडल जीते हैं और नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर भी मैं पार्टिसिपेट किया है और परमार्थ निकेतन में हर साल मार्च के महीने में इंटरनेशनल योगा फेस्टिवल होता है, जिसमें मैंने पार्टिसिपेट किया है, वो भी इंडिविजुअल डेमोस्ट्रेशन किया है। और अब यही है जो मेरा वर्तमान है, वर्तमान के हिसाब से ही मेरा भविष्य होगा। जो मैंने पास्ट में किया, जो मैंने भूतकाल में किया है, वो मुझे आज मिल रहा है कि मैं इस लायक बना हूँ, इस योग्य बना हूँ। और जो मैं वर्तमान में करूँगा उसकी, उसी के हिसाब से मेरा भविष्य भी होगा। और जो मैं जैसा कर्म करूँगा वैसा ही मेरा भविष्य होगा, क्योंकि मेरा जो अधिकार है वो कर्म में है। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भूर् माते संगोस्तो कर्मणि। कि मेरा अधिकार केवल कर्म करने में है। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं गीता में, हे पार्थ, हे अर्जुन, कि तुम्हारा अधिकार केवल कर्म करने में है, तुम कर्म करो, बाकी तो मैं कर रहा हूँ, फल की चिंता क्यों करते हो तुम? केवल कर्म करो और फल की चिंता मत करो, फल में आसक्ति मत रखो। जब तुम कर्म करोगे तो फल तुम्हें निश्चित रूप से मिलेंगे।
बिल्कुल।
जैसा बीज बोओगे वैसी फल। और आप अगर आम का बीज बो रहे हो तो नीम का पेड़ थोड़ी उगेगा, आम का ही पेड़ उगेगा।
बिल्कुल।
तो जैसा कर्म करेंगे हम वैसा फल मिलेगा। तो मुझे लगता है कि जो मेरा भविष्य है वर्तमान के ऊपर टिका है, और जो मैं कर्म कर रहा हूँ, अगर मैं योग के माध्यम से लोगों को एक प्रेरणा दे रहा हूँ, योग के माध्यम से लोगों को स्वस्थ रहने की एक नई दिशा दे रहा हूँ, उस दिशा और उस निर्देश से अगर लोग स्वस्थ हो रहे हैं, लोगों का जीवन बेहतर बन रहा है, लोगों का जीवन खुशहाल बन रहा है, तो निश्चित रूप से मेरा जीवन फिर सार्थक हो सकेगा, सफल हो सकेगा।
हम्म। सफल हो रहा है।
तो यही मेरा जीवन जो अभी है वो ही भविष्य में होएगा, ऐसा मुझे लगता है।
दुर्गेश जी, बहुत छोटी उम्र में आपने बहुत कुछ हासिल कर लिया, बहुत सारे सम्मान अपने नाम कर लिए, बहुत सारे पदक आपने हासिल कर लिए, लेकिन सबके लिए उस मुकाम तक पहुँच पाना इतना आसान नहीं होता। कहीं ना कहीं ज़िंदगी ने जो आपको दिया है बहुत बेहतर दिया है और बहुत बेहतर करने की आपकी अभी उम्मीदें भी हैं खुद से। ऐसे में जो इस क्षेत्र में आना चाहते हैं लेकिन किसी कारणवश नहीं आ पा रहे, उनको क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, क्षेत्र केवल आप, क्षेत्र बहुत सारे हैं। योग क्षेत्र एक अपने जीवन की एक कला को आप बेहतर करने के लिए किसी भी क्षेत्र में जाना है, योग को अपने जीवन का अंग बना लीजिए। लेकिन बहुत सारे लोग बहुत कुछ करना का चाहते हैं, बहुत कुछ बनना चाहते हैं, बहुत कुछ बुनना चाहते हैं, लेकिन, लेकिन कुछ करना नहीं चाहते, कुछ मेहनत नहीं करना चाहते। और बहुत सारे लोग चाहते हैं कि मेरा ही गुरु मेरे लिए कुछ करे, मेरे टीचर ही मुझे वहाँ तक, आप मंजिल तक पहुँचाए, लेकिन हमें खुद ही कुछ हर कुछ करना पड़ता है।
वहाँ मंजिल तक पहुँचा दें।
अब आप गीता में एक बहुत ही प्यारा श्लोक है जो जिसमें भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं, जो मुझे बहुत प्यारा लगता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, उद्धरे दात्मनात्मानं नात्मानमवसादयेत् आत्मैव ह्यात्मनो बंधु रात्मैव रिपुरात्मना। कहते हैं कि तुम ही अपने मित्र हो, तुम ही अपना उद्धार करो, तो, तो बाकी कोई तुम्हारा उद्धार नहीं करेगा। तुम ही अपने मित्र हो और तुम ही अपने शत्रु। आज जितने भी महान व्यक्ति बने हैं, उन्होंने अपने को तपाया है, अपने को निखारा है और तब जाकर एक बड़े विशाल वटवृक्ष बने हैं। एक पौधे से एक अंकुरित होकर एक वट वृक्ष बने हैं। तो ये उन उसी का फल है कि जब उन्होंने ठान लिया कि मुझे करना है, मुझे कुछ बनना है, और बनने सोचा ही नहीं। एक तो सोचना होता है, चिंतन होता है, मनन होता है उस कार्य पर जिसको आपको करना है लाइफ में, और उसके बाद उसमें लग जाना, उसमें मतलब उस कर्म भी करना, कर्म करते रहना।
हम्म।
जब आप कर्म करते हैं तो फिर आपको फल निश्चित रूप से मिले। आप किसी भी क्षेत्र में हो, आपको ज़रूर सुख दुख आएंगे, अनुकूलता आएंगी, प्रतिकूलता आएंगी। सुख सुखस्य अनंतरम दुखम, दुखस्य अनंतरम सुखम, न नित्यम लभते दुखम, न नित्यम लभते सुखम। कहते हैं कि सुख के बाद दुख है और दुख के बाद सुख है।
हाँ, सुख ये तो लगे हुए हैं।
हाँ, तो दुख और सुख तो आने वाला है, तो न न सुख टिका टिकता कुछ दिन और न दुख टिकता।
ना, बहुत बेहतर।
तो सुख और दुख, ऐसा नहीं कि दुख अभी है तो हमेशा के लिए रहेगा।
ज़िंदगी के दो पहलू हैं, अगर सुख अभी आपको मिला है तो फिर आपके साथ इसके बाद दुख ही आएगा, और दुख अगर आप झेल रहे हैं तो उसके बाद सुख का
हाँ। हाँ, तो अगर आपके पास दुख है अभी तो ये मत सोचिए दुख ही रहूँगा मैं, सुख भी आएगा।
जी बिल्कुल।
तो एक इस प्रेरणा, हाँ, तो आप निरंतर अपने कर्म को करते रहिए।
ये एक सतत प्रक्रिया है।
आप किसी भी क्षेत्र में हो, अपने कर्म को करते रहिए। आप ये मत सोचिए कि मेरे से ये नहीं हो रहा है। वैसे लोग सोचते हैं भाग्य, भाग्य मेरा बहुत, मेरा बहुत भाग्य खराब है, मेरा भाग्य में कुछ है ही नहीं। लेकिन जो तीन पांच चीज़ें, आयु कर्म च वित्तम च विद्या निधनमेव च पंचैतानि सृजन्ते गर्भस्थस्यैव देहिनः, कि जो आयु कर्म वित्त की क-, मेरी आयु कितनी होगी, मैं कब, अ, मतलब मेरा निधन होगा, मैं कितना कर्म करूंगा, कितना पैसा कमाऊंगा, ये सब निश्चित है। आचार्य चाणक्य जी चाणक्य नीति में कहते हैं।
जी बिल्कुल।
लेकिन अगर हम इनके भरोसे बैठ जाएं तो कुछ भी नहीं हो पाएगा फिर। और लेकिन अगर हम कर्म करें, अगर हम अपने कर्मों के ऊपर फोकस दें, तो हम अपने भ-, अपनी, अ, भविष्य का निर्माण, अ, बहुत बेहतर ढंग से कर सकते हैं।
भविष्य को बहुत बेहतर कर सकते हैं।
और जो ये किस्मत है, किस्मत लोग सोचते हैं किस्मत, किस्मत को भी बदल कर रख सकते हैं। अगर आपकी खोटी किस्मत भी है ना, तो उसको भी प्रखर बना सकते हैं आप, उसको भी विशाल बना सकते हैं।
बिल्कुल। तो दुर्गेश अमोली जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आप यहाँ पर आए, हमारे यहाँ पे दर्शकों को आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर दी है। हम दूरदर्शन टीम के माध्यम से हम यही उम्मीद यहाँ पर करते हैं कि आपका भविष्य बहुत उज्जवल हो, और जिस तरह से आप कह रहे हैं कि आप प्रेरणा बनना चाहते हैं लोगों के लिए, हम भी चाहते हैं कि आप वो प्रेरणा बने और आपके माध्यम से आप जैसे युवा हैं, आपको देखकर और भी युवा योग, योग से जुड़े और बेहतर भविष्य का निर्माण करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
thank you ma'am, धन्यवाद।
तो ये हमारे साथ दुर्गेश अमोली जी थे, जिन्होंने बताया कि अगर आपको ज़िंदगी को बेहतर तरीके से जीना है तो आपको कर्म करते रहना होगा, क्योंकि अगर आप कर्म करते हैं तो बेहतर फल आपको यहाँ पर अवश्य मिलता है। और जिस तरह से आज 21 जून की हम बात करें अन्तरराष्ट्रीय योग दिवस में, अगर हम ये संकल्प लें कि हम योग से जुड़ेंगे तो हम एक बेहतर ज़िंदगी और एक बेहतर भविष्य की कहाँ पर कल्पना कर सकते हैं। नमस्कार।